हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Vipul Ltd पे। फ्रेंड्स, कंपनी ने अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट डिस्क्लोज कर दिए हैं। कैसे इनके क्वार्टर वन के रिजल्ट आए और कैसा मूवमेंट आपको स्टॉक में देखने को मिलेगा, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। साथ ही में अगर किसी ऐसे स्टॉक के क्वार्टरली रिजल्ट जानना चाहते हो जिस कंपनी ने क्वार्टरली रिजल्ट डिस्क्लोज कर दिए हो और आपको अभी तक पता नहीं चला हो तो comment करके आप पूछ सकते हो। यहाँ पे देखते हैं कि क्या कुछ इन्होंने अनाउंसमेंट की है। यहाँ पे कुछ डिविडेंट वगैरह कुछ इन्होंने अनाउंस किया है या नहीं। यहाँ पे डिविडेंट इन्होंने कुछ भी अनाउंस नहीं किया है, तो रिजल्ट समझते हैं कि क्या कुछ आए हैं। यहाँ पे बात करते हैं इनकी जो टोटल अमाउंट है ये लाख में है। ये है इस क्वार्टर का, ये है पिछले क्वार्टर का, ये है सेम ईयर के पिछले क्वार्टर का, ठीक है। यहाँ पे बात करेंगे टोटल रिवेन्यू की। टोटल रिवेन्यू आई है eighteen hundred fifty four point eight seven lakh की। यहीं पे अगर पिछले क्वार्टर की बात करें तो twenty four thousand nine hundred sixty nine की आई थी। काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज होके आई है भाई रिवेन्यू। और ईयर की बात करें तो पिछले ईयर ये eight hundred twenty point five five की, पिछले साल से कंपैरिजन करते हैं तो भाई अच्छी आई है। बात करते हैं यहाँ पे टोटल एक्सपेंसिव की, भाई कंपनी ने क्या कुछ खर्चे किए हैं, कुछ बचाया है या नहीं। यहाँ पे टोटल एक्सपेंसिव की बात करें तो यहाँ पे आया है sixteen hundred seventy seven point eight two. वही पिछले जो क्वार्टर था उसमें सेवनटीन हंड्रेड एटी थ्री, भाई इनकम काफ़ी अच्छी आई थी और एक्सपेंसिव काफ़ी कम किए थे, तो कहीं ना कहीं कंपनी में मतलब दबाव अब देखने को मिल सकता है। और इस पिछले ईयर में तो काफ़ी ज़्यादा इन्होंने एक्सपेंसिव किए थे, इनकम कम आई थी। ये पिछले साल के इस क्वार्टर में इनको आई थिंक लॉस हुआ होगा काफ़ी ज़्यादा। बात करते हैं आगे, प्रॉफिट बिफोर टैक्स नहीं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखेंगे। यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कहाँ पे दिया हुआ है, हाँ नेट प्रॉफिट यहाँ पे ये दे रखा है इन्होंने, ये जो को, कॉलम आया है आफ्टर टैक्स का, ठीक है। यहाँ पे इनका आया है one hundred eighty point nine two का भाई, और पिछले क्वार्टर में ये था twenty thousand two hundred ninety seven point three one का, मतलब काफ़ी ज़्यादा ही डिक्रीज हो गया है। अगर बात करें सेम ईयर के तो भाई काफ़ी अच्छा कंपनी ने किया है, लेकिन देखो मेरे अकॉर्डिंग तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर पिछले क्वार्टर से कंपैरिजन करें तो कंपनी भाई डाउन गई है, काफ़ी ज़्यादा डाउन गई है, है ना। इतना अच्छा प्रॉफिट के बाद इतना ज़्यादा भाई गिरावट आपको देखने को मिल रही है। बात करते हैं ईपीएस की। ईपीएस यहाँ पे आया जीरो पॉइंट वन फाइव इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में कितना था सिक्सटीन पॉइंट नाइन जीरो का, बहुत ही ज़्यादा। और सेम में जो पिछले साल की क्वार्टर था उसमें भाई माइनस में था वन पॉइंट टू एट का। यहाँ पे अगर हम बात करें क्वार्टरली रिजल्ट कैसे आए हैं, मेरे अकॉर्डिंग तो भाई अगर पिछले क्वार्टर के से कंपैरिजन करते हैं तो भाई कहीं ना कहीं कंपनी पे अब भाई डाउनफॉल देखने को मिल सकता है, तो अपनी पोजीशन को ध्यान से भाई होल्ड करना है, एग्जिट करना, क्योंकि इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।